नमस्कार। Sahityakalp आज अपनी रचनाओं में भारतीय वाग्मिता और अस्मिता को व्यंजित करने वाले हिंदी साहित्य के सुप्रसिद्ध लेखक, नाटककार, लघुकथा लेखक, उपन्यासकार स्वर्गीय विष्णु प्रभाकर जी का 108वां जन्मदिवस मना रहा है। विष्णु प्रभाकर जी का जन्म 21 जून 1912 में मीरापुर, जिला मुजफ्फरनगर, उत्तर प्रदेश में हुआ था। इन्हें इनके एक अन्य नाम विष्णु दयाल जी से भी जाना जाता है। इनके पिता का नाम दुर्गा प्रसाद था, जो धार्मिक विचारधारा वाले व्यक्तित्व के धनी थे। प्रभाकर जी की माता महादेवी पढ़ी लिखी महिला थी, जिन्होंने अपने समय में पर्दा प्रथा का घोर विरोध किया था। विष्णु प्रभाकर जी ने कहानी, उपन्यास, नाटक, जीवनी, निबंध, एकांकी, यात्रा वृत्तांत और कविता आदि प्रमुख विधाओं में अपनी बहुमूल्य रचनाएँ की है। उन्होंने आकाशवाणी, दूरदर्शन, पत्र पत्रिकाओं तथा प्रकाशन संबंधी समाज माध्यमों के प्रत्येक क्षेत्र में ख्याति प्राप्त की थी। देश विदेश की अनेक यात्राएँ करने वाले विष्णु जी जीवन पर्यंत पूर्णकालिक मसीजीवी रचनाकार के रूप में साहित्य साधना में लीन रहे थे। आज़ादी के दौर में बजते राजनीतिक बिगुल में उनकी लेखनी का भी एक उद्देश्य बन गया था, जो आज़ादी के लिए संघर्षरत थी। अपने लेखन के दौर में वे प्रेमचंद, यशपाल और अज्ञेय जैसे महारथियों के सहयात्री भी रहे, किंतु रचना के क्षेत्र में उनकी अपनी एक अलग पहचान बन चुकी थी। 1931 में हिंदी मिलाप में पहली कहानी दिवाली के दिन छपने के साथ ही उनके लेखन का जो सिलसिला शुरू हुआ वह जीवन पर्यंत निरंतर चलता रहा। नाथुराम शर्मा प्रेम के कहने से वे शरद चंद्र की जीवनी आवारा मसीहा लिखने के लिए प्रेरित हुए, जिसके लिए वे शरद चंद्र को जानने के लिए लगभग सभी स्रोतों और जगहों तक गए। उन्होंने बांग्ला भाषा भी सीखी और जब यह जीवनी छपी तो साहित्य में विष्णु जी की धूम मच गई। कहानी, उपन्यास, नाटक, एकांकी, संस्मरण, बाल साहित्य सभी विधाओं में प्रचुर साहित्य लिखने के बावजूद आवारा मसीहा उनकी पहचान का पर्याय बन गई। इसके बाद अर्धनारीश्वर पर उन्हें बेशक साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी प्राप्त हुआ, लेकिन आवारा मसीहा ने साहित्य में उनकी एक अलग ही पहचान पुख्ता कर दी। विष्णु प्रभाकर जी ने अपना पहला नाटक हत्या के बाद लिखा और हिसार में एक नाटक मंडली के साथ भी कार्यरत हो गए। इसके पश्चात प्रभाकर जी ने लेखन को ही अपनी जीविका बना लिया। आज़ादी के बाद वे नई दिल्ली आ गए और सितंबर उन्नीस में आकाशवाणी में नाट्य निर्देशक नियुक्त हो गए, जहां उन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन तक अपनी सेवाएँ प्रदान की थी। इसके बाद वे तब सुर्खियों में आए जब राष्ट्रपति भवन में दुर्व्यवहार के विरोध स्वरूप उन्होंने पद्म भूषण की उपाधि वापस करने की घोषणा दी थी। विष्णु प्रभाकर जी आकाशवाणी, दूरदर्शन, पत्र पत्रिकाओं तथा प्रकाशन संबंधी मीडिया के विविध क्षेत्रों में पर्याप्त लोकप्रिय रहे।
ऐसे महान साहित्यकार को Sahityakalp की ओर से शत शत नमन। धन्यवाद।